नमस्कार, पित्र दोश का उपाय, पित्र पक्ष में आपकी विश्लाया हूँ, मेरा वीडियो पूरा देखना आप पित्र दोश नहीं होता, पित्रों की क्रपा होती है पहली बाद शब्द का उचानग है, पित्रों की क्रपा होती है और सदा पित्रों की क्रपा आप पर बनी रहती है अब पित्रों की क्रपा और अधिक बढ़ाने के लिए हम पित्रों को याद करने के लिए पित्र प्राणायाम कर सकते हैं पित्र प्राणायाम एक सरल प्रोसेस है एक श्वासों की सीधी नासी का बन करें यह हाथ सीधा करके यह चंद्ञारी आपके माता जी का चिरा याद करते हुए हाथ को उपर लें गा है 11 टाइम पाई नासिका बन करके दाई नासिका चाड़ू करके क्यारा बार पिता जी का चिरा याद करते हुए सूल नाड़ी नाभी पर ध्यान रखते हुए अगर अपने इन लॉस में कोई एक्सपार हुआ उनका चेरा याद करते हुए दोनों हाथ से इस पित्र प्रणायाम के माध्यम से आप अपने पित्रों से कनेक्ट हो सकते हैं जूड़ सकते हैं और उन्हें करते गिता दे सकते हैं पित्रों का दोश नहीं होता पित्रों के क्रपा होते हैं और जिस दिन माता पिता की याद में आपके आँखों में करते गिता की आसो आ जाए उदिन समझो शाहत कबूल हो गया जीवन आपका है सुझाओ मेरा